नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi Channel में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो का अपडेट्स आपको मिलते रहें। आज का जो मेरा टॉपिक है वह लीक से हटकर है और बहुत ही ज्वलंत टॉपिक है कि हिंदी में वर्तनी संबंधी अशुद्धियों से कैसे बचें। तो यहाँ पर वास्तव में हिंदी या फिर किसी भी भाषा के शिक्षक हों, वो दो तीन बातों से बहुत ही उनको मतलब बहुत ही परेशानी होती है, वो उससे घृणा करते हैं। एक तो है स्पेलिंग मिस्टेक्स, जिसको हम हिंदी में कहते हैं वर्तनी, चाहे वह हिंदी के शिक्षक हों, चाहे अंग्रेजी के शिक्षक हों, चाहे संस्कृत के शिक्षक हों। और दूसरी है आपकी लिखावट, जिसे हम हैंड राइटिंग कहते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि हिंदी में वर्तनी संबंधी अशुद्धियों से कैसे बचें, howtoavoidspellingmistakesinhindi। क्योंकि मेरे चैनल में केवल हिंदी भाषी क्षेत्रों के छात्र नहीं हैं, बल्कि पूरे भारत के विभिन्न राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों के छात्र इस चैनल पर हैं। तो उनको मालूम होना चाहिए कि हम वर्तनी संबंधी अशुद्धियों से कैसे बच सकते हैं, क्योंकि जब भी आप कोई लिखित परीक्षा देते हैं तो आपकी अशुद्धियों के कारण आपके जो व्याकरणिक जो अशुद्धियाँ होती हैं, ग्रामेटिकल मिस्टेक्स होते हैं, या फिर आपकी लिखावट होती है, इसके कारण आपके अंक बहुत कट जाते हैं, बहुत ज़्यादा मात्रा में। विशेष रूप से यदि आप कोई भी लिखित परीक्षा दे रहे हैं, संघ लोक सेवा आयोग की लिखित परीक्षा अथवा राज्य लोक सेवा आयोग की लिखित परीक्षा या कोई भी लिखित परीक्षा जिसमें आपका उत्तर लिखना पड़ता है, तो दो तीन बातें बहुत ही महत्वपूर्ण होती हैं आपके लिए। आपकी लिखावट बहुत अच्छी होनी चाहिए, जो मूल्यांकन करता है उसको पढ़ने का मन करना चाहिए, साफ सुंदर लिखावट, काट-छाट नहीं होना चाहिए। दूसरा, किसी भी प्रकार के स्पेलिंग मिस्टेक्स वहाँ पर नहीं होना चाहिए। इसी तरह व्याकरण की त्रुटियाँ वहाँ पर नहीं होनी चाहिए। एक बात और जो आप प्रायः ध्यान नहीं देते, जो शिरोरेखा है, जो लाइन के ऊपर में ये जो हम ला-, ये लाइन खींचते हैं शब्दों के ऊपर में, है ना, ये जो लाइन है, ये, ये जो लाइन है इसे हम कहते हैं शिरोरेखा और इसको हम कहते हैं खड़ी पाई। ये सीधी लाइन होती है खड़ी पाई। तो इनको समुचित ढंग से आपको वहां पर लिखना पड़ेगा। यदि आप वहां पर शिरोरेखा नहीं डालते हैं तो इसीलिए हमको हिंदी में लिखने में ज़्यादा समय लगता है। जो अंग्रेजी माध्यम के जो छात्र होते हैं कम समय में ज़्यादा कंटेंट लिख लेते हैं, लेकिन हिंदी में क्या है, हमको लिखने में या फिर टाइप करने में ज़्यादा समय लगता है। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। आपको स्पीड के साथ एक्यूरेसी भी मेंटेन करनी होती है किसी भी लिखित परीक्षा में। तो मैं आपको बता रहा हूं आप हिंदी में वर्तनी संबंधी अशुद्धियों से कैसे बचें, howtoavoidspellingmistakesinhindi। ये सब जो मैं लेक्चर्स लेकर आता हूं, कितने व्यूज आएंगे कितने व्यूज नहीं आएंगे इस पर मैं ज़्यादा ध्यान नहीं देता हूं, लेकिन यदि एक भी छात्र इससे लाभान्वित होता है तो मेरा प्रयास सार्थक हो जाता है। तो मेरे कुछ वैल्यूज प्रोवाइड करना चाहता हूं मैं आपको, आपके जीवन में मैं कुछ मूल्य विकसित करना चाहता हूं, क्योंकि आप हिंदी के छात्र हैं।
तो भाषा कौशल क्या होता है? चार लैंग्वेज स्किल्स होते हैं जिसको हम अपने परिवेश और वातावरण से सीखते हैं। भाषा कौशल चार प्रकार के होते हैं जिन्हें हम लैंग्वेज स्किल्स कहते हैं। पहला होता है सुनना, जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं लिसनिंग। दूसरा होता है बोलना, जिसको हम कहते हैं स्पीकिंग। तीसरा होता है पढ़ना, रीडिंग। और चौथा होता है लिखना, राइटिंग। जब एक बालक, एक बच्चा दुनिया में आता है तो बोलने की क्षमता लेकर आता है। पहले वह सुनता है, तो जहां पर वह पैदा हुआ है तो अपने माता पिता से, आसपास के परिवेश से वह भाषा को ग्रहण करता है। जिस संस्कृति में, जिस परिवेश में वह पैदा हुआ है, उसके माता पिता कौन सी भाषा बोलते हैं, ये बहुत सारी बातें प्रभावित करती हैं, है ना। तो लिसनिंग, इसके बाद जब वह सुनता है फिर वह बोलना सीख जाता है। पहले बच्चा बोलना सीखता है, इसीलिए जब आप वो स्कूल में जाते हैं तो चार्ट वगैरह से टीचर पढ़ाते हैं, का कमल का, खा खरगोश का, तो बोलना सीख जाता है, चित्रों को पहचानना सीख जाता है, फिर बोलने लगता है। इसके बाद पढ़ना, कुछ दिनों के बाद वह स्वयं अक्षरों को पहचानता है, वर्णों को पहचानता है किसी भी भाषा में, और वह पढ़ना सीख जाता है। और अंत में वह लिखना सीख जाता है कि इन्हें कैसे लिखना है। तो अब हम इसमें गलतियां क्यों करते हैं, है ना। तो हम लिखते समय, वास्तव में यहाँ पर लिखते समय ज़्यादा, क्योंकि लिखने से, लिखकर ही आप अपने आप को अभिव्यक्त करेंगे परीक्षा में, तो हम पहले लिखते समय गलतियां क्यों करते हैं, why we commit spelling mistakes while writing. तो सुनते समय ध्यान की कमी। आपको मालूम है कि छोटे बच्चों को पहले इमला बोला जाता है, या फिर जिसे डिक्टेशन कहते हैं, उनको डिक्टेशन दिया जाता है। कुछ शब्द दिए जाते हैं, कुछ वाक्य दिए जाते हैं, टीचर उनको बोल देते हैं और बच्चे उन्हें लिखते हैं। तो सुनते समय ध्यान की कमी। अब यदि जो बोलने वाला है उसका उच्चारण शुद्ध होगा तो जैसा वो बोल रहे हैं वैसा हम लिखते हैं। तो आप किसी भी बात को सुन रहे हैं, जो अच्छे वक्ता हैं उनकी बातों को आप सुन रहे हैं, जैसे रेडियो और दूरदर्शन में समाचार वगैरह सुन रहे हैं, तब आपको उनके उच्चारण पर ध्यान देना है, या फिर जो शिक्षक हैं आपके, वे कैसे शब्दों का उच्चारण कर रहे हैं उन पर आपको ध्यान देना है। तो सुनते समय ध्यान की कमी, तो अच्छे वक्ता जब बोल रहे हैं कहीं से आप सुनने का मौका मिला तो ध्यान से आपको सुनना है। इसके बाद बोलते समय शुद्ध उच्चारण नहीं करना। जो हिंदी भाषा है वह ध्वन्यात्मक भाषा है, जैसा हम बोलते हैं वैसा ही लिखते हैं, और जैसा हम लिखते हैं वैसा ही बोलते हैं। तो बोलते समय आपको शुद्ध उच्चारण करना आना चाहिए। इसीलिए हम छोटे बच्चों को बोलते हैं कि आप बोल बोल कर पढ़ें, है ना, नीचे उंगली रखकर बोल बोल कर पढ़ें, इसीलिए बोला जाता है। ये सारे वैज्ञानिक दृष्टिकोण से मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूं, तो बहुत ध्यान से सुनिएगा। ये पूरे आपकी जिंदगी में बदलाव लाने वाला मेरा आज का लेक्चर होगा। इसके बाद पढ़ते समय ध्यान की कमी, अनमने ढंग से पढ़ना। अब आप कोई टेक्स्ट पढ़ रहे हैं, कोई कहानी पढ़ रहे हैं, कोई कविता पढ़ रहे हैं, कोई गजल पढ़ रहे हैं, या जो भी टेक्स्ट आप पढ़ रहे हैं किसी भी भाषा में, तो पढ़ते समय ध्यान की कमी, ध्यान से आप नहीं देख रहे हैं कि छोटी वाली ई की मात्रा लगी है कि बड़ी वाली ई की मात्रा लगी है, छोटे ऊ की मात्रा लगी कि बड़ा वाला ऊ की मात्रा लगा हुआ है। इसके बाद लिखते समय ध्यान की कमी, अनमने ढंग से लिखना।
तो अभी जो जमाना आ गया है ये तो बिल्कुल हम उंगलियों में मतलब बोल कर भी हम टाइप कर कर लेते हैं, या फिर लिखने की जो क्षमता है बच्चों में धीरे धीरे कम होती जा रही है। तो लिखते समय ध्यान की कमी, बिल्कुल ध्यान से आपको लिखना है कि मैं क्या लिख रहा हूं, है ना। मतलब जब भी आप लिख रहे हैं, मतलब ये टोटल अटेंशन का मामला है। ये जो मामला है मतलब ध्यान की कमी के कारण ही आप ये सारी गलतियां करते हैं। तो जो भी करें ध्यान से करें। तो आगे बढ़ते हैं, धीरे मैं आपको बताऊंगा, धीरे धीरे मैं आपको बताऊंगा कैसे आप अपने आप में इंप्रूवमेंट ला सकते हैं, कैसे आप अपने आप में सुधार ला सकते हैं। इसके बाद वर्तनी संबंधी अशुद्धियों से बचने के लिए क्या करें और क्या ना करें, dos and don'ts to avoid spelling mistakes in Hindi, and not only in Hindi, in other languages also, maybe Sanskrit, maybe English, whatever the language you are speaking or writing, you have to take care of all these things, dos and don'ts to avoid spelling mistakes. पहला है किसी भी पाठ्य सामग्री को सही उच्चारण के साथ पढ़ना, है ना। You have to be very much careful while reading a text, while reading any story or any novel or whatever may be. It means you have to take care of the pronunciation of each and every word. जितने भी शब्द हैं उनके सही उच्चारण का ध्यान रखना। You have to pay too much attention regarding the pronunciation of the different types of words. किसी भी पाठ्य सामग्री को आपको सही उच्चारण के साथ पढ़ना जरूरी है। विशेष रूप से हिंदी में, हिंदी एक ध्वन्यात्मक भाषा है। अंग्रेजी में कुछ चीजें साइलेंट होती है, जैसे नॉलेज बोलते हैं तो के साइलेंट है, साइकोलॉजी बोलते हैं तो पी साइलेंट है। लेकिन हिंदी में जो भी हम स्क्रीन पर देख पा रहे हैं हम वैसा ही उसका उच्चारण करते हैं, क्योंकि हिंदी एक ध्वन्यात्मक भाषा है। तो भाषा वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखेंगे तो हिंदी क्या है, बहुत ही साइंटिफिकली सही भाषा है, शुद्ध भाषा है। इसमें जैसा बोलते हैं वैसा ही लिखते हैं और जैसा लिखते हैं वैसा ही पढ़ते हैं। तब आपको सही उच्चारण सीखने को कहां से मिलेगा? जो कॉलेजेस के जो प्रोफेसर्स जो होते हैं, स्कूल के जो भाषा के जो शिक्षक होते हैं, प्राय उनका उच्चारण शुद्ध होता है। या फिर जो ऑल इंडिया रेडियो है जिसको हम आकाशवाणी कर, कहते हैं, या फिर जो दूरदर्शन का समाचार है, इनको आप जरूर सुने, क्योंकि इनमें जो समाचार वाचक जो आते हैं ना, इनका उच्चारण बिल्कुल शुद्ध होता है, क्योंकि वहां पर चयन की जो प्रक्रिया है बहुत ही कठिन होती है। जो संसद भवन में है या संसद समाचार या जो भी समाचार आप सुन रहे होंगे भारत सरकार के जो प्रसार भारती के अंतर्गत आते हैं, आकाशवाणी और दूरदर्शन, दूरदर्शन, तो इनमें जो उच्चारण होता है शुद्ध होता है, क्योंकि उनकी चयन की प्रक्रिया ही बहुत कठिन है। बिल्कुल शुद्ध उच्चारण होता है तो यहां से आप सीख सकते हैं। अब कुछ क्षेत्रीय प्रभाव के कारण भी हम सही ढंग से उच्चारण नहीं करते हैं। जैसे ये शब्द आप देख पा रहे हैं कृषि, ये जो पहला शब्द है कृषि, कुछ जगह इसको बोलते हैं कृषि, ये बोलते हैं क्रश, ये दोनों अलग अलग चीज है। ये कृषि में जो है ये री की मात्रा लगी हुई है, लेकिन इसका उच्चारण लोग करते हैं कृषि। अब कृषि जब आप उच्चारण करेंगे तो ऐसा थोड़ी लिखेंगे, जैसा बोलेंगे वैसे ही आप लिखेंगे तो ये गलत हो जाता है।
तो ये बातें आपको ध्यान में रखनी है, क्या सही है और क्या गलत है। मतलब जो क्षेत्रीय प्रभाव होते हैं उससे आपको ऊपर उठना है। आप मध्य प्रदेश में पैदा हुए हैं कि बिहार में पैदा हुए हैं कि दक्षिण भारत में पैदा हुए हैं, जिस भाषा में जिन शब्दों का उच्चारण हमको जिस प्रकार से करना है उसका हमको शुरू से ही हमको ध्यान रखना होता है। जैसे कुछ लोग प्रसाद को प्रसाद बोल बोल देते हैं, प्रसाद, प्रसाद थोड़ी होता है, प्रसाद। कृषि होता है ये, कृषि, कृषि नहीं होता है। इसी प्रकार की, और यहां पर होता है की, छोटे की मात्रा को हम ज्यादा स्ट्रेस नहीं देते हैं, है ना, इसको बोलते हैं की। उसने कहा कि, गांधी जी ने कहा कि, ये हो गया। तो की का मतलब दैट से होता है, जिसको अंग्रेजी में हम दैट कहते हैं। Gandhi ji says that, Gandhi ji ने कहा कि। और यह राहुल की किताब है, this is the book of Rahul, तो की का तात्पर्य होता है ऑफ। तो अगर इन दोनों का आप एक दूसरे की जगह में लिख देते हैं तो ग्रामेटिकली वो गलत हो जाता है, व्याकरणिक दृष्टि से यह गलत हो जाता है। तो जो ह्रस्व स्वर होते हैं, जो लघु स्वर होते हैं, उसे हम कम समय देते हैं, जो दीर्घ स्वर होता है उसको हम ज्यादा समय देते हैं। तो आपको पढ़ते समय यह ध्यान रखना है। उसने कहा कि, तो कि जब आप बोलते हैं ज्यादा स्ट्रेस नहीं दे रहे हैं तो दैट हो गया, ही सेज that. अरे जो बड़ी वाली की की मात्रा हो गई तो बारह खड़ी आपको मालूम होना चाहिए, क का की की जो हम पढ़ते थे, के क को का कम कहा इत्यादि। अरे जो कृषि है इसमें री की मात्रा लगी हुई है। तो ये सब बातें आपको ध्यान में रखना जरूरी है। एकदम बेसिक से मैं आप बता रहा हूं, अगर आप शुरू से ध्यान रखते हैं, अभी भी आप ध्यान देना शुरू कर देते हैं। और भाषा की सबसे अच्छी बात यह है कि जिंदगी के किसी भी मोड़ पर आप सीख सक, सीख सकते हैं किसी भी भाषा को, और जिंदगी के किसी भी मोड़ पर आप इसको इंप्रूव कर सकते हैं, अपनी भाषा में सुधार सकते हैं। और आप किसी भी प्रांत में, किसी भी परिवेश में पैदा हो, हमेशा आप कोई भी नई भाषा सीख सकते हैं। ये इसकी अच्छी बात है भाषा की। तो भाषा को क्या है, हम अर्जित करते हैं, हम सीखते हैं, हम बोलने की क्षमता लेकर पैदा होते हैं, लेकिन भाषा क्या है, मनुष्य की अर्जित संपत्ति है, उसको हम अर्न करते हैं, लर्न करते हैं। इसके बाद स्तरीय पाठ्य सामग्री को ध्यान से रोज सही उच्चारण के साथ पढ़ना। अब स्तरीय पाठ्य सामग्री क्या है, जो राष्ट्रीय स्तर के समाचार पत्र हैं उनका जो संपादकीय होता है, बड़े बड़े महान लेखक लोग लिखते हैं, विद्वान लोग लिखते हैं, या फिर हिंदी साहित्य की किताबें तो समृद्ध हैं। हिंदी साहित्य की आप किताबें पढ़ते हैं, चाहे जयशंकर प्रसाद जी को पढ़ें, आप मुंशी प्रेमचंद जी को पढ़ें, और जितने भी लेखक हुए हैं अज्ञेय हैं, और जितने भी बड़े बड़े राइटर हुए हैं, महादेवी वर्मा हैं, निराला हैं, जो भी हैं, तो उनकी किताबों को आप पढ़ें और ध्यान रखें कि उन्होंने कैसे शब्दों का प्रयोग किया है और उनका अर्थ क्या है। तो बार बार आपको डिक्शनरी भी देखना पड़ेगा। और ध्यान में बार बार ये बोल रहा हूं, हम जो गलतियां करते हैं उसका मुख्य कारण ध्यान की कमी है, अटेंशन की कमी है। और आप हमेशा प्रयास करें कि उंगली रखकर पढ़ें या फिर पेंसिल रखकर नीचे पढ़ें। मतलब हाँ, पेंसिल का जो उल्टा से जो सिरा होता है जिसको हम छीलते रहे, उधर आप उंगली रखकर पढ़ें।
अब कुछ जगह क्षेत्रीय प्रभाव पड़ जाता है कि हम शब्दों का उच्चारण गलत कर देते हैं तो गलत लिखने के भी चांसेस बढ़ जाते हैं। जैसे ये होता है ये शब्द स्तर, कुछ कोई क्षेत्र में इसको बोलते हैं अस्तर। शिक्षा का स्तर गिर गया है, अस्तर नहीं गया, गिरा है, शिक्षा का स्तर गिर गया है, स्तर ई भी नहीं बोलते स्तर, ज्यादा जोर नहीं देते, है ना। और यहाँ पर आ बोलते हैं, आ जबरदस्ती लगाया गया, आ यहाँ पर लगाने की जरूरत ही नहीं है, तो ये गलत हो गया, ठीक है ना। वैसे ही बोलते हैं स्थायी, ये यह इस समस्या का स्थायी समाधान नहीं है। कुछ जगह बोल देंगे अस्थायी, अस्थायी मतलब अस्थायी हो गया, जो स्थायी नहीं है, दिस इज नॉट परमानेंट. तो इस टाइप के उच्चारण है, किसी भी क्षेत्र में आप पैदा हुए हैं, यदि आप ऐसा उच्चारण करते होंगे तो बदल लीजिए अपने आप को। हालांकि कहाँ कहाँ ऐसा बोला जाता है मैं आपको बता दूंगा, लेकिन मुझे ऐसा अच्छा नहीं लगता। कई लोग क्या है मेरी बातों को दिल पे ले लेते हैं, लेकिन मैं एक शिक्षक हूँ, मेरा उद्देश्य आप में सुधार लाना है। किसी प्रांत विशेष को, किसी व्यक्ति विशेष को टारगेट करना उद्देश्य नहीं है। मेरा उद्देश्य है आपको सही चीज़ों को सीखना, क्योंकि आप किसी भी क्षेत्र के हों, no one is perfect, perfect कोई नहीं है, लेकिन सफलता हासिल करने के लिए आपको अपनी कमियों को दूर करना है। लेकिन आपकी कमियों को बताएगा कौन? आपको एक शिक्षक ही बता सकता है कि ये कमी है। कभी-कभी हमको अपने माता-पिता की बातें बुरी लगती है, कभी अपने शिक्षकों की बातें बुरी लगती है। मतलब जो हमारे भला चाहने वाले होते हैं वो हमको कोई सही बात बताते हैं और हमको बात बुरी लगती है। तो ऐसे में आपका सुधार कभी नहीं हो सकता। जिंदगी में जो लोग आपको टोकने वाले हैं, जो आपको बता रहे हैं, जो आपके शुभचिंतक हैं, तो उनकी बातों को आपको ध्यान रखना है। आपको जहां पहुंचना है उसके आपको योग्य बनना पड़ता है। कोई पैदाइशी योग्य नहीं होता कि वो असिस्टेंट प्रोफेसर बन जाएगा, आईएएस बन जाएगा, आईपीएस बन जाएगा। कोई भी व्यक्ति प-, पैदाइशी योग्य नहीं होता। धीरे धीरे हम अपनी क्षमताओं में वृद्धि करते हैं और जिस जगह हमको पहुंचना है उस जगह पहुंचने के लिए जो आवश्यक योग्यता है उसको अर्जित करते हैं, अपनी गलतियों को दूर करते हैं। तो ये बातें आप दिल पे मत लीजिएगा, आपको सीखना है। इसके बाद शुद्ध हिंदी सीखने के लिए अपने क्षेत्रीय प्रभाव और संस्कार से ऊपर उठना जरूरी होता है। अब जरूरी नहीं है कि हम जहां पैदा हुए हैं, गांव में पैदा हुए हैं, देहात में पैदा हुए हैं, शहर में पैदा हुए हैं, वहां पर किस प्रकार की भाषा बोली जा रही है। वास्तव में जो हमारी लक्ष्य भाषा है, जिसको हम सीखना चाहते हैं, उस भाषा के संस्कार को सीखना है। और उसके संस्कार को सीखने के लिए हमारे जो परिवेश से मिले हुए जो संस्कार हैं, जो माता-पिता से मिले हुए जो भाषाई संस्कार हैं, उससे हमको ऊपर उठना होगा। उसको हमको भूलकर हमको उस भाषा को, जिस भाषा को हम सीखना चाहते हैं, जिस संस्कृति में वह भाषा शामिल है, जिस देश की वह भाषा है, है ना, जिस समाज की वह भाषा है, उसमें उच्चारण कैसे करते हैं, उसमें व्याकरण, व्याकरण की कोटियां क्या है, उसके हिसाब से हमको सीखना होता है। कि जरूरी नहीं है कि हमारे माता-पिता भी बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे हों। कई बार ऐसा होता है कि हमारे माता-पिता कम पढ़े लिखे होते हैं हमसे, और कई बार ऐसा होता है कि बच्चे भी अपने माता-पिता से कम पढ़े लिखे होते हैं। क्योंकि कोई वैज्ञानिक है, कोई बहुत बड़े साहित्यकार हैं, उनका बेटा भी साहित्यकार हो या वैज्ञानिक हो, यह जरूरी नहीं है।
है ना। कोई बहुत बड़ा अभिनेता है, उसका बेटा भी उतना सफल अभिनेता बने जरूरी नहीं है। कोई बहुत बड़ा साहित्यकार है, उसका बेटा भी साहित्यकार बने यह जरूरी नहीं है, क्योंकि प्रतिभा अलग चीज होती है और प्रतिभा हमको विरासत में नहीं मिलती है, ठीक है ना। तो शुद्ध हिंदी सीखने के लिए आपको अपने क्षेत्रीय प्रभाव, आप बिहार में पैदा हुए हैं कि झारखंड में पैदा हुए हैं कि तमिलनाडु में पैदा हुए हैं कि केरल में पैदा हुए हैं, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जिस भाषा को हम सीख रहे हैं, हम हिंदी सीखना चाह रहे हैं, तो हिंदी भाषा के जो संस्कार हैं, हिंदी की जो संस्कृति है, हिंदी का जो व्याकरण है, हिंदी के शब्दों का जो उच्चारण है, उसको हमको सीखना हो-, होता है। और जो हमारे जो संस्कार होते हैं उससे हमको ऊपर उठना पड़ता है। इसके बाद मैं हमेशा आप लोगों को जोर देता हूं कि अभी जो छात्र हैं पूरे भारत के, उनके शब्दकोश देखना लगभग उन्होंने छोड़ ही दिया है। बहुत सारे छात्रों के पास तो डिक्शनरी भी नहीं रहती, कोई हिंदी का शब्दकोश ही नहीं रहता, अंग्रेजी का भले रहता है। तो ये बहुत ही बेकार स्थिति है। शब्दकोश कैसे देखते हैं, उसका क्या-क्या फायदा होता है। शब्दकोश देखने के लिए सबसे पहले आपको वर्णमाला का ज्ञान होना चाहिए हिंदी का, कि अ आ ई से चालू होगा, उसमें फिर अनुस्वार वाला शब्द पहले आएंगे कि अनुनासिक वाले शब्द पहले आएंगे कि विसर्ग वाले शब्द पहले आएंगे, ये ध्यान में रखना है तो डिक्शनरी देखते समय। इसके बाद जो क, क वर्ग, क ख ग घ ङ, च छ ड ढ ञ च वर्ग, ये वर्ग मालूम होना चाहिए कि पहले क वाले शब्द आएंगे फिर ख वाले शब्द आएंगे। इस प्रकार हम डिक्शनरी देखते हैं। तो जो भी कठिन शब्द आपके, आपको देखने को मिलता है, पढ़ने को मिलता है, उनके शब्दों को देखने की आदत डालें। और डिक्शनरी देखना कैसे, खाली शब्दों का अर्थ नहीं देखना है, कैसे देखना मैं आपको बताता हूं। कठिन शब्दों के अर्थ बार-बार शब्दकोश में देखना। आपको जो भी कठिन शब्द लगते, जैसे यादृच्छिक शब्द है, यादृच्छिक शब्द का अब क्या होगा अर्थ, इसका मतलब है रैंडमली, मतलब जिसको प्रॉपर ढंग से हम चूज नहीं कर, करते उनको हम बोलते हैं यादृच्छिक। किसी को भी उठा लिया, आठ दस सामान है, किसी को भी हमने उठा लिया। तो कठिन शब्दों के अर्थ बार-बार शब्दकोश में देखना, डिक्शनरी में देखना। विशेष रूप से जब आप डिक्शनरी में शब्द देखते हैं, शब्दों के अर्थ देखते हैं, तो उनकी वर्तनी को देखना, स्पेलिंग को ध्यान से देखना। इसके बाद उनकी व्याकरणिक कोटियों को भी देखना। व्याकरणिक कोटियां मतलब ग्रामेटिकल क्लासिफिकेशंस जो होते हैं, कि यह संज्ञा है कि सर्वनाम है कि विशेषण है कि क्रिया विशेषण है, किस भाषा से यह शब्द आया हुआ है हिंदी में। क्योंकि हिंदी में चार प्रकार के शब्द होते हैं, तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशी। और विदेशी शब्द अंग्रेजी के भी हो सकते हैं, अरबी फारसी के भी हो सकते हैं, है ना। जो मूल भाषा है वह अरबी भी हो सकती है, फारसी भाषा जो भी है। तो इनके ग्रामेटिकल क्लासिफिकेशन पर भी ध्यान देना है। तो कैसे देखते हैं, देखिए यहां पर मैंने एक उदाहरण लिखा हुआ है। अब आप शब्दकोश में जो डिक्शनरी में बारिश शब्द का अर्थ देखेंगे, बारिश, बारिश का मौसम है, बारिश का महीना है, तो मैं आपको बारिश शब्द यहां पर लिया है। तो बारिश किस भाषा का शब्द है? फारसी का शब्द है। तो आप डिक्शनरी, डिक्शनरी देखेंगे तो शुरू में लिखे रहेगा फा करके, फा लिखा है मतलब फारसी का शब्द है। और लिंग कौन सा? स्त्रीलिंग है। लिंग क्या है? बारिश, इसीलिए हम बोलते हैं बारिश हो रही है।
आज हमारे शहर में तेज बारिश हो रही है। बारिश क्योंकि स्त्रीलिंग है, इसके हिसाब से हमको सभी क्रियाओं को रखना है। बारिश हो रही है, फारसी का शब्द है, यह स्त्रीलिंग है, यह आपको देखना है डिक्शनरी में। अब हम इसका अर्थ देखेंगे तो बारिश का जो पहला मीनिंग है वह वर्षा है और दूसरा है वर्षा ऋतु, है ना, बारिश का मौसम है, वर्षा ऋतु है। तो अब यह संक्षेप चिन्ह, जो एब्रेविएशन जो आप बोलते हैं अंग्रेजी में, संक्षेप चिन्ह वहां पर दिए रहते हैं जब भी कोई डिक्शनरी आप शुरू करेंगे, चाहे हिंदी है या अंग्रेजी। जैसे स्त्री लिखा है मतलब क्या होगा, इसका अर्थ है स्त्रीलिंग। जैसे यहां पर हमने स्त्री लिखा है, स्त्रीलिंग है, फेमिनिन जेंडर है। इसके बाद पुल्लिंग, पुल्लिंग मतलब मैस्कुलाइन जेंडर है। तो ऐसे ऐसे छोटे छोटे आप संक्षेप अक्षर आपको देखने को मिलेंगे। फिर सर्व लिखा है मतलब सर्वनाम है, प्रोनाउन है। सर्व लिखा है मतलब वह शब्द क्या है, सर्वनाम शब्द है, प्रोनाउन है। क्री लिखा है मतलब वह शब्द क्या है, क्रिया है, जिसको हम अंग्रेजी में वर्ब कहते हैं। तो आप चाहे हिंदी की डिक्शनरी देखें या अंग्रेजी की डिक्शनरी देखें या कोई भी डिक्शनरी देखें, तो शब्दों की कोटियां, ग्रामेटिकल जो क्लासिफिकेशन है वहां पर निर्धारित कर दिया जाता है। जो क्लासिफिकेशन है ग्रामेटिकल, कि यह संज्ञा है कि सर्वनाम है कि विशेषण है कि क्रिया विशेषण है। आमतौर पर छात्र इसको इग्नोर कर देते हैं, इसकी उपेक्षा कर देते हैं, सिर्फ उनका रहता है अर्थ देख लिया और आगे बढ़ गए। तो डिक्शनरी, डिक्शनरी देखने समय आप ध्यान रखिए कि वह किस भाषा का शब्द है, उसकी व्याकरणिक कोटि क्या है, इन सब बातों को भी ध्यान में रखना है। ऊपर नीचे एक दो शब्द आपको ऐसे भी दिख जाते हैं तो इग्नोर नहीं करना है, बस ध्यान की बात है। कुछ ही दिनों में आप अपने आप में इंप्रूवमेंट आपको दिखने लगेगा। मेरी बातों को अगर आप यदि ध्यान से सुन रहे होंगे तो, और यदि एक छात्र ने भी मेरे इस लेक्चर को सुनकर अपने में सुधार कर लिया तो मेरा प्रयास पूरी तरह से सार्थक हो जाएगा। इसके बाद लिखते समय शिरोरेखा और खड़ी पाई इत्यादि का ध्यान नहीं रखना। यदि लिखते समय ये गलतियां करते हैं, जैसे आप भा लिख रहे हैं, अब भा में आपने प्रॉपरली इस तरह से भा नहीं लिखा ऐसे, तो कई बार म जैसा दिखने लगेगा। मतलब ये जो शिरोरेखा है, ये जो ऊपर में जो हम लाइन खींचते हैं ये शिरोरेखा है, इसका आपको ध्यान रखना है। इसी प्रकार ये जो सामने खड़ी पाई है, इस तरह की जो हम लाइन खींचते हैं ये खड़ी पाई है, इसका भी आपको ध्यान में रखना है। तो लिखते समय हिंदी में शिरोरेखा का बहुत महत्व है। यदि कुछ छात्र क्या करते हैं, यहाँ पे जो शिरोरेखा खींचने की आदत ही नहीं रहती उनमें, तो इस पर भी आपके अंक कट जाएंगे। हिंदी में शिरोरेखा आपको लिखना जरूरी है और इसीलिए हिंदी लिखते समय हमारी स्पीड कम हो जाती है, क्योंकि अंग्रेजी में इस टाइप की कोई लाइन खींचने की हमकी हमको जरूरत नहीं होती है। जैसे हमको लिखना है अबाउट, तो हम ऐसे लिख देंगे अबाउट, इसमें कोई लाइन खींचने के लिए जरूरत नहीं है। इसी को हम हिंदी में लिखेंगे तो हमको पूरी तरह से ऐसे अ बा उट ऐसे हमको यहाँ पर लाइन खींचना पड़ेगा, है ना। My hand writing is not so good here, ये पे, पेड पर राइटिंग पैड पर मैं लिखता हूँ, मेरी हैंड राइटिंग उतनी अच्छी नहीं है, बाकी नोटबुक में अच्छी है। तो आप इस बात का ध्यान रखें, इसमें लिखने की मुझे आदत नहीं है।
लिखावट और वर्तनी आपकी जिंदगी में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे यदि आप हिंदी साहित्य के, हिंदी भाषा के छात्र हैं तो। आप इस बात को नोट कर लीजिए। अगर आपकी हैंड राइटिंग अच्छी है, ज़्यादा काट छांट नहीं करते हैं, वर्तनी की अशुद्धियाँ नहीं हैं, तो दूसरे छात्रों के मुकाबले आपको कुछ ज़्यादा अंक जरूर मिलेंगे, चाहे UPSC नहीं कोई भी एग्जाम हो, है ना। तो लिखते समय यह शिरोरेखा, लाइन खींचना, खड़ी पाई इत्यादि का ध्यान रखें और विराम चिन्हों का भी समुचित रूप से प्रयोग करें और उनका, उनको सही उच्चारण के साथ पढ़ें और सही, सही तरीके से उनको लिखें। विराम चिन्ह जैसे अर्ध विराम है, अल्प विराम है इत्यादि। जैसे एक उदाहरण, जैसे मैंने यहाँ पर इसको पढ़ना है, यदि यहाँ पर मैंने एक पैराग्राफ लिखा हुआ है, इसको कैसे पढ़ेंगे आप देखिए इस उदाहरण को। राहुल, अजय और सुमित आज दिल्ली जा रहे हैं। इसके साथ ही उनके शिक्षक भी उनके साथ जाएंगे क्योंकि दिल्ली में उन्हें एक संगोष्ठी में भाग लेना है। भावी जीवन की तैयारी के लिए सभी प्रकार की पाठ्य सहगामी क्रियाएं भी हमारे लिए जरूरी हैं। तो अब ये जो पास होता है, कितना देर आपको रुकना है, पूर्ण विराम में बहुत ज्यादा देर रुकना पड़ता है, उससे थोड़ा कम रुकना पड़ता है। ये अर्ध विराम है, इसको हम बोलते हैं अर्ध विराम। यहां पर आप देख रहे होंगे ये जो है ये अर्ध विराम है, इसमें थोड़ा कम समय रुकना, यह है कॉमा, सेमी कॉलन और कॉमा, ये सेमी कॉलन हो गया और एक कॉमा हो गया और यह हो गया फुल स्टॉप। तो फुल स्टॉप में हमको थोड़ा ज्यादा समय रुकना पड़ता है और यहाँ पर जो सेमी कॉलन है, अर्ध विराम है, यहाँ पर हमको थोड़ा कम समय रुकना पड़ता है, पास देना पड़ता है। और ये जो कॉमा है यहाँ पर और बिल्कुल कम रुकना पड़ता है। इसलिए तीन चार मैंने नाम लिखा है, राहुल, अजय और सुमित, तो थोड़ी थोड़ी देर हमको रुकना पड़ता है। और यदि हम ऐसा बोल देते हैं राहुल, अजय और सुमित आज दिल्ली जा रहे हैं, पता ही नहीं चला कहां पर कॉमा है कहां पर क्या है। तो इन सब बातों का आपको ध्यान में रखना है, विराम चिन्हों का भी सही ढंग से प्रयोग करना है और इन विराम चिन्हों को पढ़ते समय भी इस बात का ध्यान रखना है कि आपको कितने, कितना कहां पर स्टेज देना है, कहां पर आपको रुकना है। ये सारी बातें महत्वपूर्ण हैं। यदि इन सभी बातों को ध्यान रखते हैं तो बहुत जल्दी आप पाएंगे कि आपके जो स्पेलिंग मिस्टेक्स हैं हिंदी में, वर्तनीगत जो अशुद्धियां हैं, बहुत ही अच्छे ढंग से दूर हो चुकी हैं और आप शुद्ध भाषा लिखने और बोलने में सक्षम हो गए हैं। अब अंत में मैं इसको समराइज कर देता हूं कि howtoavoidspellingmistakesinhindi, हिंदी में वर्तनीगत अशुद्धियों को कैसे दूर करें। तो यह है ध्यान से सुनना, लिसनिंग विथ अटेंशन। अब ध्यान से किसको सुनना, तो मतलब जो सही उच्चारण करने वाले लोग हैं, जो समाज के विद्वान लोग हैं, जो कॉलेजेस के विद्वान प्रोफेसर हैं, या फिर दूरदर्शन या फिर आकाशवाणी के जो समाचार वक्ता हैं, जो उद्घोषक हैं, इनको ध्यान से सुनना, विविध भारती इत्यादि को। इसके बाद शुद्ध उच्चारण के साथ बोलना, स्पीकिंग विद करेक्ट प्रोनाउंसिएशंस, चाहे आप किसी भी परिवेश में किसी भी संस्कृति के हों, आपको उच्चारण करते समय प्रोनाउंसिएशंस का ध्यान रखना है, आपको अपने उच्चारण का ध्यान रखना है कि मुझे शुद्ध उच्चारण करना है। बाकी जिसको जैसा लगे कि यह स्टाइल मार रहा है, ऐसा बोल रहा है, वैसा बोल रहा है, इसमें आपको ध्यान नहीं देना है। जैसा आपको सही उच्चारण करना है वैसे उस उच्चारण के साथ आपको आम जिंदगी में बोलना है। जैसे जिंदगी है, ज के नीचे नुक्ता लगा हुआ है तो नुक्ता के साथ आपको बोलना है। इसी प्रकार ध्यान से पढ़ना, रीडिंग विथ अटेंशन। सारी गलतियों की जो जड़ है वह है अटेंशन की कमी, ध्यान की कमी। तो जब भी आप पढ़ रहे हैं ध्यान से पढ़ें, उंगली रखकर पढ़ें या फिर आप पेंसिल को उल्टा करके पेंसिल चलाते हुए पढ़ें, ध्यान से पढ़ें बिल्कुल, तब आपको पता चलेगा, पढ़ने में मजा भी आएगा। हिंदी के जो छात्र हैं, आप बहुत खुशकिस्मत हैं कि आप हिंदी साहित्य के छात्र हैं, हिंदी भाषा के छात्र हैं, क्योंकि पढ़ने का आनंद अलग ही आनंद है। इसको आप करियर तो आपका बन ही जाएगा, लेकिन ये जो यात्रा है उसका भी आप आनंद, आनंद लीजिए, सफर का भी मजा उठाइए आप, है ना। ये जो यात्रा है हिंदी साहित्य हिंदी भाषा की, बहुत ही बेहतरीन यात्रा है, क्योंकि मैं इस फील्ड में सन 2005 से हूँ, भाषा के क्षेत्र में मैं काम कर रहा हूँ सन 2005 से। 19 साल का जो अनुभव है वह मैंने इस लेक्चर में समराइज किया है। इसके बाद ध्यान से लिखना, ध्यान से पढ़ना, यहां से शब्द छूट गया है, ध्यान से पढ़ना और यहां ध्यान से लिखना। ध्यान से से शब्द छूट गया है टाइपिंग के दौरान, इसको इग्नोर करिएगा। ध्यान से लिखना है, राइटिंग विद अटेंशन। देखिए मैंने भी यहाँ पर ध्यान से नहीं लिख पाया, तो यहाँ पर ध्यान से मैंने जरूर लिखा लेकिन से मैंने लिखना भूल गया, मेरी भी गलती है। तो ध्यान, अब ध्यान पढ़ना मैंने लिख दिया, से छूटा हुआ तो कोई अर्थ ही नहीं निकल रहा है। ध्यान से पढ़ना, रीडिंग विद अटेंशन, ध्यान से लिखना, राइटिंग विद अटेंशन। इसके बाद व्याकरण और विराम चिन्हों का समुचित ज्ञान, व्याकरणिक कोटियों का ज्ञान होना चाहिए कि ये शब्द संज्ञा है कि सर्वनाम है कि विशेषण है कि क्रिया विशेषण है कि अव्यय है, क्या है। इसके बाद विराम चिन्हों का भी समुचित ज्ञान होना चाहिए। क्या अल्प विराम क्या है, अर्ध विराम क्या है, पूर्ण विराम क्या है, और जो उद्धरण चिन्ह क्या है, कोटेशन मार्क्स, इन सारी बातों को आपको ध्यान होना चाहिए किसी भी भाषा में। और अंतिम बात है, लिखावट अच्छी रहने से भी गलतियां नहीं होती हैं। कुछ छात्र बिल्कुल साफ सुथरा नहीं लिख, नहीं लिखते, उनकी नोटबुक आप देखेंगे ना तो बिल्कुल आपको पता नहीं क्या लिखा है ना, वहां पर गलतियां होने की चांसेस, वहां पर गलतियां होने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। आप साफ सुथरा लिखें, थोड़ा दूर दूर लिखें, थोड़ा बड़ा बड़ा लिखें, है ना। तो साफ सुथरा आप लिखेंगे तो आपको पता चलेगा कहाँ पे गलती है, और धीरे धीरे ये सभी चीजें आप, मतलब आप इसमें सुधार कर पाएंगे। तो मैं आशा करता हूं कि मेरा आज का लेक्चर आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक रहा होगा। एक और आप लोगों से गुजारिश है कि मेरा लेक्चर आप पूरा देखा करिए, और यदि आपको नहीं देखना है तो बिल्कुल भी मत देखा करिए, वो आपके ऊपर मैं छोड़ता हूँ, क्योंकि आप थोड़ी देर देखेंगे तो उससे आपको कुछ फायदा होने वाला नहीं है, है ना। मतलब मैं चाहता हूँ कि आप मेरा लेक्चर यदि देख रहे हैं तो पूरा देखें। मैं वैल्यूज प्रोवाइड करने का आपको प्रयास कर रहा हूं, मैं आपको मूल्य विकसित करने का प्रयास कर रहा हूं, तो मेरा प्रयास यही रहता है। मेरा प्रयास तभी सफल होगा जब आप इसको पूरी तरह से देख लेंगे। और यदि आप मेरे चैनल में नए हैं और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे, क्योंकि इसी तरह के हाई क्वालिटी के कंटेंट आपको मेरे चैनल पर मिलते रहेंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।